सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद है आप सभी अच्छे एवं स्वस्थ होंगे और आप अपने बोर्ड परीक्षा की तैयारी भी अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बताने जा रहे हैं कक्षा दसवीं science का model paper का सोल्यूशन, जिसमें है पूरे नए पैटर्न पर आधारित एक से लेकर अस्सी तक के science का ऐसे इंपॉर्टेंट objective क्वेश्चन का सोल्यूशन, जो कि आपके matric बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप भी सर matric का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आज का यह वीडियो आप सभी को देखना बेहद ज़रूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गवाए पहला क्वेश्चन का सोल्यूशन देख लेते हैं। है दोस्तों, पहला सवाल में बोला गया है कि भारत में सबसे पहले स्थापित लौह इस्पात कंपनी निम्नलिखित में से कौन सा है। पहला ऑप्शन में दिया गया है भारतीय लोहा एवं इस्पात कंपनी, ऑप्शन बी में दिया गया है टाटा लोहा इस्पात कंपनी, ऑप्शन सी में दिया गया है Bokaro steel city, option D में दिया गया है विश्वेश्वरैया लोहा और इस्पात उद्योग। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि हमारा वीडियो सीरीज का पहला क्वेश्चन के जवाब आप सभी को वीडियो के नीचे जाकर कमेंट बॉक्स में इसका सही जवाब लिखना होता है। तो क्वेश्चन नंबर एक का क्या सही जवाब होगा, आप जल्दी से वीडियो के नीचे चले जाइए और कमेंट बॉक्स में जाकर आप इसका सही जवाब लिख सकते हैं। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर दो को देखिए। क्वेश्चन नंबर दो कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग कृषि पर आधारित उद्योग नहीं है। इसके लिए आपको चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं। आप सभी छात्र को मालूम होगा कि सूती सूती वस्त्र उद्योग जो है ये कृषि से हमें प्राप्त होता है। जूट यानी पटुआ ये भी कृषि पर आधारित उद्योग है। चीनी भी हमें खेतों से मिलता है। लेकिन सीमेंट उद्योग एक ऐसा उद्योग है जो कृषि पर आधारित उद्योग नहीं है। अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा, सीमेंट उद्योग। अगला सवाल है निम्नलिखित में से कौन सा उपभोक्ता है। तो इसके लिए आपको चार ऑप्शन इस प्रकार से matric एग्जाम पेपर में देखने को मिलेगा। चारों ऑप्शनों में क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी चीनी जो है ना यह उपभोक्ता उद्योग है। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर चार कहता है कि निम्नलिखित में से कौन छोटे पैमाने का उद्योग है। इसके लिए आपको चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं। चारों ऑप्शनों में क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, खिलौना उद्योग जो है यह छोटे पैमाने का उद्योग है। उसके बाद में अगला सवाल है कि भोपाल त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था। दोस्तों आप सभी को बता दें कि भोपाल त्रासदी में मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस का रिसाव हुआ था, यानी क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, मिथाइल आइसोसाइनाइड। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर छः को देखिए। क्वेश्चन नंबर छः कहता है कि स्वर्णिम चतुर्भुज महामार्ग से संबंधित नगर कौन सा है। दोस्तों आप सभी को बता दें कि स्वर्णिम चतुर्भुज महामार्ग से संबंधित जो नगर का नाम है वह है चेन्नई। क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, चेन्नई।
उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सात को देखिए। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सात कहता है कि भारत का सर्वाधिक विदेशी व्यापार किस मार्ग से होता है। सवाल आपसे ये पूछना चाह रहा है कि भारत का जो सबसे अधिक विदेशी व्यापार जो होता है ये कौन से मार्ग, ये कौन से रास्ता से किया जाता है। पहला ऑप्शन स्थल मार्ग, वायु मार्ग, समुद्री मार्ग और डी में दिया गया है पाइपलाइन के माध्यम से। दोस्तों क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी भारत का जो सबसे अधिक विदेशी व्यापार जो होता है ना, ये समुद्री मार्गों के द्वारा किया जाता है। और भारत में समुद्री मार्ग का खोज किसने किया था? तो वास्को डी गामा ने किया था। आप सभी को मालूम होगा कि भारत में आ, आने वाले प्रथम पुर्तगाली वास्को डी गामा ही था, जिन्होंने चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत में पहुंचकर भारत का खोज किया था और साथ ही समुद्री जलमार्गों का भी खोज किया था। उसके बाद में अगला सवाल हमारा कहता है कि पक्की सड़कों की लंबाई के दृष्टिकोण से भारत का प्रथम स्थान पर आने वाला राज्य कौन सा है। आसान भाषा में कहे तो भारत का वह कौन ऐसा राज्य है जहाँ पे पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से सबसे अग्रणी है, सबसे आगे है। तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, महाराष्ट्र। और एक, एक चीज़ यहाँ पे और आप सभी जान ही लीजिए दोस्तों, आप शेर सुश्री शेर शाह सूरी मार्ग का भी नाम सुने होंगे, ग्रांड ट्रंक रोड का भी नाम सुने होंगे। ये बहुत लंबे चौड़े मार्ग है, बहुत लंबे चौड़े रोड हैं, ये भी महाराष्ट्र के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नौ कहता है कि नागपुर सड़क योजना के अंतर्गत सड़कों को कितने भागों में बांटा गया है। दोस्तों याद रखिएगा कि नागपुर सड़क योजना के अंतर्गत सड़कों को लगभग छः भागों में बांट दिया गया है। तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, छः भागों में। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन दस कहता है कि भारत का कुल कितने डाक क्षेत्रों में बांटा गया है। दोस्तों भारत को कुल आठ डाक क्षेत्रों में बांटा गया है, अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, आठ क्षेत्रों में। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन ग्यारह को देखिए। क्वेश्चन ग्यारह कहता है कि बिहार में कुल कितने अधिसंचित क्षेत्र में वन का विस्तार है। आसान भाषा में कहे तो बिहार में कितने ऐसे क्षेत्र हैं, कितने किलोमीटर क्षेत्र हैं जहां पे वन का विस्तार अभी भी मौजूद है। तो क्वेश्चन का सही जवाब यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा, छः हजार तीन सौ चौहत्तर किलोमीटर में बिहार में अभी भी वन का फैलाव है। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन बारह को देखिए कि बिहार में नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में की जाती है। उम्मीद है बहुत सारे हमारे स्टूडेंट रोहतास जिला से बिलोंग करते होंगे और भारत का, बिहार का जो सबसे छोटा जिला है ये रोहतास ही है और यहीं पे नहरों के द्वारा सबसे अधिक सिंचाई की जाती है। क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, रोहतास।
उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन तेरह कहता है कि बिहार में नहरों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में की जाती है? तो इसका तो आंसर हम लोग जान चुके हैं, रोहतास जिले में। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन चौदह कहता है कि बिहार में कितने प्रतिशत क्षेत्र में खेती की जाती है? पहला ऑप्शन पचास प्रतिशत, साठ प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत और ऑप्शन डी कहता है छत्तीस पॉइंट पाँच प्रतिशत। दोस्तों याद रखिएगा, बिहार में लगभग साठ प्रतिशत क्षेत्रों में अभी भी खेती की जाती है। यही कारण है कि बिहार का मुख्य आजीविका जो है ना वो कृषि पर निर्भर है। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन पंद्रह कहता है कि बिहार में जूट उत्पादन में, बिहार के जूट उत्पादन में डॉट डॉट हो रही है। पहला ऑप्शन वृद्धि हो रही है यानी बढ़ोतरी हो रही है, ऑप्शन बी गिरावट हो रहा है, ऑप्शन सी स्थिर है यानी ना बढ़ रहा है ना घट रहा है, ऑप्शन डी कहता है कि इनमें से कोई नहीं। दोस्तों याद रखिएगा, बिहार के जूट उत्पादन में धीरे धीरे गिरावट उत्पन्न हो रही है। इसका जो स्तर है वो विकास की ओर नहीं बल्कि विनाश की ओर जा रहा है। अतः हम कह सकते हैं कि बिहार के जूट उत्पादन में गिरावट हो रही है, यानी क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, गिरावट हो रहा है। उसके बाद में अगला सवाल यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सोलह को देखिए। क्वेश्चन नंबर सोलह आपका कहता है कि पर्वतीय छायांकन विधि में भू आकृतियों पर किस दिशा में प्रकाश पड़ने की कल्पना की जाती है। दोस्तों भू पर्वतीय छायांकन विधि में भू आकृतियों पर <clears throat> कौन से दिशा से प्रकाश पड़ने की कल्पना की जाती है? तो क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा उत्तर से पश्चिम दिशा की ओर। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सत्रह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है कि उच्चावच प्रदर्शन के लिए हैस्यूर विधि का विकास किसने किया था। इसके लिए भी आपको चार ऑप्शन देने दिए जा रहे हैं। पहला ऑप्शन में दिया गया गुटेनबर्ग ने, लेहमान ने, गीगर ने और ऑप्शन डी में दिया गया है रिटर ने। दोस्तों याद रखिएगा, उच्चावच प्रदर्शन के लिए हैस्वीर विधि का जो विकास करने वाले व्यक्ति का नाम है वह है लेहमान। चूँकि लेहमान के माध्यम से ही उच्चावच प्रदर्शन के लिए हैस्यूर विधि का विकास किया गया था। अगला सवाल क्वेश्चन अठारह कहता है कि तलचिन्ह की सहायता से किसी स्थान विशेष की मापी गई ऊंचाई को क्या कहते हैं। काफी इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, याद रखिएगा कि तल चिन्ह के माध्यम से किसी भी स्थान विशेष की मापी गई ऊंचाई को हम लोग आस्थानिक ऊंचाई कहते हैं। यहीं से मैट्रिक एग्जाम पेपर में आस्थानिक ऊंचाई किसे कहते हैं, ये सब्जेक्टिव सवाल दो नंबर में भी पूछे जाते हैं। तो आसान भाषा में बताइएगा कि आस्थानिक ऊंचाई किसे कहते हैं, तो तल चिन्ह की सहायता से किसी स्थान विशेष की मापी गई ऊंचाई को हम लोग आस्थानिक ऊंचाई कहते हैं।
उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन उन्नीस कहता है कि स्तर रजन विधि के अंतर्गत मानचित्रों में नीले रंग से किस भाग को दिखाया जाता है? तो दोस्तों मानचित्र को मापने के लिए अलग अलग पहचान करने के लिए अलग अलग बिंदुओं द्वारा अलग अलग <clears throat> चीज़ों को चिन्हित किया जाता है। जैसे पर्वत को अलग कलर से चिन्हित किया जाता है, पठार को अलग कलर से चिन्हित किया जाता है, मैदान को उसी प्रकार से जल को अलग अलग कलरों के माध्यम से चिन्हित की जाती है ताकि पहचान किया जा सके कि कौन से कलर के अनुसार कौन से चीज़ों का वहाँ पे वर्णन प्रस्तुत किया गया है। तो दोस्तों याद रखिएगा कि नीले रंग से मानचित्रों में जल को दिखाया जाता है। क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा। पूछेगा कि स्तर रजन विधि के अंतर्गत मानचित्र में नीले रंग से क्या दिखाया जाता है, तो आप बोलेंगे कि जल के भाग को दिखाया जाता है। उसके बाद में क्वेश्चन बीस कहता है कि जब समोच्च रेखाएं संकेंद्रीय वृत्ताकार हो तो उसके बीच में समोच्च रेखाएं अधिक ऊंचाई प्रदर्शित करती है, इससे किस प्रकार की भू आकृतियों का अनुमान लगाया जाता है? क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, पहाड़। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन इक्कीस को देखिए। दोस्तों क्वेश्चन इक्कीस कहता है कि प्राकृतिक मानचित्र में मरुभूमि को किस रंग से प्रदर्शित किया जाता है? प्राकृतिक मानचित्र देखिएगा ना, तो उसमें जितने भी मनु मरुभूमि है उन तमाम मरुभूमियों को पीला रंग से प्रदर्शित किया जाता है। क्वेश्चन का सही जवाब पीला रंग हो जाएगा, जो कि ऑप्शन बी में है। अतः क्वेश्चन का सही जवाब आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन बाईस को देखिए। दोस्तों क्वेश्चन बाईस कहता है कि किस स्थलाकृति को प्रदर्शित करने के लिए कंटूर रेखाओं द्वारा गोल या चौकोर आकृतियां बनाई जाती है तथा उसके बीच में दूर तक खाली स्थान छोड़ दी जाती है। तो इसके लिए आपको चार ऑप्शन दिए जा रहे हैं। पहला ऑप्शन पहाड़, पठार, जलप्रपात, ऑप्शन डी में दिया गया है नदी, घाटी। दोस्तों याद रखिएगा कि पठार इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि पठार को ही प्रदर्शित करने के लिए कंटूर रेखाओं द्वारा गोल तथा चौकोर आकृति बनाई जाती है। उसके बाद में अगला सवाल यहाँ पे हिस्ट्री से मिलने जा रहा है, जो कि आपकी मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी ही सिंपल सवाल है। बोला गया कि गुटेनबर्ग का जन्म किस देश में हुआ था। आप तमाम छात्रों को मालूम होगा कि गुटेनबर्ग एक ऐसा व्यक्ति हैं जिनके माध्यम से छापाखाना का कार्य शुरू किया गया, छापाखाना का आविष्कार किया गया। और इनका जो जन्म हुआ था ना, ना ही अमेरिका में हुआ था, ना ही जापान में हुआ था, ना ही इंग्लैंड में हुआ था। बहुत सारे छात्र छात्राओं को मालूम होगा कि इनका जन्म चीन में हुआ था। अगर आप ऐसा सोच ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल गलत सोच रहे हैं, क्योंकि गुटेनबर्ग का जो जन्म है ना, ये जर्मनी में हुआ था और कार्ल मार्क्स का जन्म भी सन अठारह सौ अठारह ईस्वी में जर्मनी प्रांत के मेघुआ नामक शहर में हुआ था।
अगला सवाल क्वेश्चन चौबीस कहता है कि गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई किए थे? दोस्तों गुटेनबर्ग के द्वारा सबसे जो पहला पुस्तक छापा गया था वो कौन से पुस्तक है? पहला ऑप्शन कुरान, गीता, हदीस, डी में दिया गया है बाइबिल। दोस्तों याद रखिएगा गुटेनबर्ग के द्वारा सबसे पहले बाइबिल नामक धार्मिक ग्रंथ पुस्तक की छपाई की गई थी। और समाजवादियों का बाइबिल किसे कहा जाता है? तो कार्ल मार्क्स के द्वारा सन अट्ठाईस सौ अड़सठ या सड़सठ ईस्वी में दास कैपिटल नामक पुस्तक की रचना की गई थी, जिनमें बहुत सारे द्वंद्वात्मक भौतिकवाद का सिद्धांत, ऐसे ऐसे बहुत सारे उसमें सिद्धांत मौजूद है जो समाजवादियों का बाइबिल भी कहा जाता है। अगला सवाल कहता है कि भारतीय प्रेस का प्रारंभ विलियम वोट्स के द्वारा कब किया गया था? यानी भारत में जो प्रेस का जो शुरुआत है वो विलियम वोट्स के द्वारा किया गया था और ये कब किया गया था? पहला ऑप्शन कहता है सत्रह सौ छियासठ में, सत्रह सौ पैंसठ, सत्रह सौ साठ में, ऑप्शन डी कहता है सत्रह सौ चालीस में। दोस्तों याद रखिएगा भारतीय प्रेस का जो प्रारंभ है ना ये विलियम वोल्ट्स के द्वारा सत्र सत्रह सौ सन सत्रह सौ छियासठ ईस्वी में किया गया था। उसके बाद में अगला सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट तथा काफ़ी ही मज़ेदार है, बोलता है रूसो कहाँ का दार्शनिक था? दोस्तों याद रखिएगा रूसो जो है ना, ना ही रूस, ना ही अमेरिका, ना ही इंग्लैंड का दार्शनिक था, ये था दोस्तों फ्रांस का दार्शनिक। अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रांस का। अगला सवाल क्वेश्चन सत्ताईस कहता है चीनी व्यक्ति पिनोंग ने मिट्टी की मुद्रा कब बनाई थी? दोस्तों चीनी एक व्यक्ति है जिसका नाम है पिनोंग, इन्हीं के द्वारा मिट्टी से यानी माटी से मुद्रा यानी पैसा का निर्माण कर दिया गया था। और ये कब किया गया था? तो दस सौ इकतालीस ईसा वर्ष पूर्व किया गया था। क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा दस सौ इकतालीस वर्ष पूर्व। अगला सवाल क्वेश्चन अट्ठाईस को देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन अट्ठाईस कहता है तेरहवीं शताब्दी में किसने ब्लॉक प्रिंटिंग के नमूने यूरोप में पहुंचाए थे? तेरहवीं जब शताब्दी चल रहा था ना, तो वह कौन ऐसा व्यक्ति था जिसने ब्लॉक प्रिंटिंग के जो नमूना था वो यूरोप में पहुंचा दिया था? पहला ऑप्शन मार्को पोलो, नितिकिन, इत सिंह, मेगास्थनीज। दोस्तों मार्को पोलो ही एक ऐसा व्यक्ति था जिसके माध्यम से यूरोप में प्रिंटिंग मशीन को पहुंचाया गया था। सब्जेक्टिव सवाल में ही पूछा जाता है कि आखिर छापाखाना यूरोप कैसे पहुंचा था। दोस्तों बता दीजिएगा कि मार्को पोलो व्यापार करने के क्रम में या व्यापार करने के उद्देश्य से यूरोप पहुंचा और अपने साथ छापाखाना यूरोप ले गया। इस प्रकार छापाखाना यूरोप में पहुंच गया। उसके बाद में अगला सवाल हिस्ट्री से लिया गया है कि <clears throat> हरिजन हरिजन पत्रिका का प्रकाशन किसने आरंभ किया था? पहला ऑप्शन राम मोहन राय, फिरोज शाह मेहता, महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू। दोस्तों याद रखिएगा हरिजन पत्रिका का प्रकाशन जो है ना ये सबसे पहले फिरोज शाह मेहता के द्वारा शुरू किया गया था, जो किसान से किसान सभा के एक ये सदस्य माने जाते हैं।
अगला सवाल कहता है कि भारतीयों द्वारा प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र का नाम क्या था? पहला ऑप्शन है बंगाल गजट, पायोनियर, अमृत बाजार पत्रिका, सुलभ समाचार पत्र। दोस्तों याद रखिएगा कि भारतीयों के माध्यम से तमाम भारतीयों के द्वारा सबसे प्रथम समाचार पत्र जो प्रकाशित किया गया था, पब्लिश किया गया था, उस प्रचार का नाम है पायोनियर। और एक और सवाल पूछा जाता है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के विरोध से बचने के लिए किस वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए किस पत्र ने रातों रात अपनी भाषा बदल दी थी? तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, अमृत बाजार पत्रिका। फिलहाल क्वेश्चन तीस का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल कहता है मार्टिन लूथर कौन थे? दोस्तों याद रखिएगा मार्टिन लूथर जो है ना, ये ना ही समाज सुधारक थे, ना ही दार्शनिक थे और ना ही ये राजनीतिज्ञ थे। दोस्तों मार्टिन लूथर जो थे ना, ये धर्म सुधारक व्यक्ति थे जो नेग्रो कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते थे, ये अमेरिकन थे। क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, धर्म सुधारक। अगला सवाल क्वेश्चन बत्तीस को देखिए कि इंग्लैंड में मुद्रण कला को पहुंचाने वाला व्यक्ति कौन था? पहला ऑप्शन में दिया गया हैमिल्टन था, कैक्सटन था, सी में दिया गया एडिसन था और ऑप्शन डी में दिया गया है एटम स्मिथ था। दोस्तों याद रखिएगा इंग्लैंड में मुद्रण कला को पहुंचाने वाला पहला व्यक्ति का नाम है कैक्सटन। कैक्सटन के माध्यम से ही इंग्लैंड में मुद्रण कला को पहुंचाया गया और वहां पे भी छपाई का कार्य होने लगा। तो इस प्रकार से आज की इस वीडियो सीरीज में हम लोग model paper का एक से लेकर बत्तीस तक का ऐसे इंपोर्टेंट vvi objective question का सॉल्यूशन देख लिए हैं जो कि आपके matric बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों उम्मीद है आज का यह वीडियो आप तमाम छात्रों को पसंद आया हो। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। ऐसे ही नए नए वीडियो पाने के लिए आप हमारे YouTube channel math and magic tips को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। जितने भी छात्र एवं छात्राएं अभी तक math and magic tips का ऑफिशियली मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किए हैं तो जल्दी से जाकर प्ले स्टोर से math and magic tips officially mobile application को इंस्टॉल कीजिए और उससे भी बोर्ड एग्जाम की तैयारी बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया गया है, उसको भी ज्वाइन कीजिए और question for exam dot com website पर विजिट करके वहाँ पे ऑनलाइन क्विज खेलने के साथ साथ कक्षा दसवीं का सभी सेट का स्टडी मटेरियल भी पा सकते हैं और वहाँ पे बहुत सारे pdf फ्री में डाउनलोड भी कर सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, हम जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में नए vvi question के साथ। तब तक के लिए वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।